नमस्कार, गजब का स्वाद में आपका स्वाधत है, मैं हूँ सुनीती शर्मा, आज मैं आपको लौकी का बराठा बनाना बताऊंगे लौकी का बराठा बनाने के लिए मैंने एक कप गेवूं का आठा लिया है आधा कप मैंने बेशन लिया है पॉन कप मैंने लौकी को छील कर कद्दू कस करके और धोकर उसका पानी निकाल लिया है वो भी हम आटे में मिला लेंगे पॉन कप मैंने लौकी ली है स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे एक चुटकी मैंने हल्दी पाउडर लिया है चौथाई छोटा चमच मैंने हिंग पाउडर लिया है एक चुटकी मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है चौथाई छोटा चमच मैंने अजमाइम लिया चोथा छोटा चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है आधा चोटा चम्मच मैंने चाठ मसाला लिया है एक छोटा चम्मच मैंने कसूरी मैठी ली है तो दो चम्मच मैंने बारिक कटा हुआ हरा धनिया लिया है आदा चम्मच मैंने अध्रक को पीव लिया है अब हम इस आटे को अच्छे से गून देंगे इसको हम पराठे के आटे की तरह ही गून देंगे और इसके उपर थोड़ा सा हम तेल लगाकर आदे गंटे के लिए डखकर रग देंगे आटाई को गुंदे हुए आदा गंटा हो चुका है देखिए हमारा आटा अच्छे से हो गया है अब हम इस आटे को 2-4 मिनट तक अच्छे से मलेंगे आटा हमारा तैयार हो गया है अब हम इसके पराठे बनाएंगे तवा हमने गरम करने रख दिया है जब तक हम अपना पराठा तैयार करते हैं यह हाथ में मैंने तेल लगा लिया है अब हम पराठे के लिए थोड़ा सा आटा लेंगे उसमें हम सूखा आठा लगाएंगे और पराठे को बेलेंगे जैसे हम नॉर्मल घर में पराठा बनाते हैं थोड़ा सा बेल कर बीच में हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसको फिर से ऐसे फोल्ड करेंगे ये हमने फोल्ड कर लिया है और सूखा आठा लगाकर हम पराठा तयार करेंगे हमारा पराठा तयार है तब हमारा गरम हो चुका है इस पर हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे और पराठे को इस पर हम डाल देंगे एक तरफ से हमारा पराठा सीख जया है इसको हम अब पलट देंगे अब हम उपर वाली तरफ तेल लगाएंगे चारो तरफ उसको मलेंगे अब हम इसको पलट देंगे पराठе को हम मीडियम आज पर सेकेंगे Taliban परम ए मैं इसे की पराठा हमारा हमार नग अज प्रुकनीम अमसे आगे अमसे एक क्लेट में निकालेंगे यह पराठा हमारा सर्फ करने में यह सर्फ के लिए तयार है यह मैंने बंदा उवा दही है इसे हम दही के साथ सर्व करेंगे, इसमें स्वाध अनुसार हम नमक डालेंगे, एक चुटकी मैंने पिसी हुई काली मिर्च लिए वो हम डालेंगे और पुदीने पत्ते एक से हम इसकी गार्नेशिंग करेंगे ये पराठा हमारा सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है लीजिए तैयार है हमारा हेल्दी लौकी का पराठा वो भी दही के साथ